हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Ashwin cricket Guru पे। कल भारत और आयरलैंड के बीच डबलिन में पहला t20 match खेला गया। बीसीसीआई ने इस टूर्नामेंट के लिए अपनी दूसरी टीम भेजी है और कप्तान Hardik Pandya को नियुक्त किया गया था। इस मैच में बारिश के दखल अंदाजी की वजह से यह मैच सिर्फ 12 ओवर का खेला गया था। टॉस भारतीय टीम के कप्तान Hardik Pandya ने जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले बैटिंग करने उतरी आयरलैंड की टीम की शुरुआत कुछ खास नहीं रही। आयरलैंड के स्टार बल्लेबाज स्ट्रिलिंग और बालबिर्नी सस्ते में निपट गए। स्ट्रिलिंग ने चार रन बनाए, बालबिर्नी ने अपना खाता भी नहीं खोल पाए। उसके बाद आयरलैंड की तरफ से Harry Tector ने शानदार बैटिंग की। Harry Tector ने 33 गेंदों में शानदार चौंसठ रन बनाए, उसमें उनके छः चौके और तीन छक्के शामिल थे। हेनरी Tector को टकर का अच्छा साथ मिला, उन्होंने 16 गेंदों में 18 रन बनाए। भारतीय टीम की तरफ से यूजी Chahal ने शानदार गेंदबाजी की। Chahal ने तीन ओवर में मात्र 11 रन देते हुए एक विकेट हासिल किया। Chahal के अलावा Bhuvneshwar Kumar ने 16 रन दे के एक विकेट लिया, वहीं Hardik Pandya ने 26 रन दे के एक विकेट चटकाया। उसी के साथ Avesh Khan ने भी 22 रन दे के एक विकेट लिया। सबको प्रतीक्षा थी Umran Malik के गेंदबाजी की, लेकिन Umran Malik इस मैच में कुछ खास प्रभाव नहीं डाल सके। उन्हें मात्र इस मैच में एक ओवर करने का मौका मिला। एक ओवर में उन्होंने चौदह रन दिए, उन्हें कोई सफलता हासिल नहीं हुई। कप्तान Hardik Pandya ने इस मैच में खुद दो ओवर किए, इस वजह से उमरान मटे Umran Malik के हिस्से में ज़्यादा ओवर नहीं आए। 109 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत बेहद आक्रामक रही। Ishan Kishan ने ताबड़तोड़ अंदाज में बैटिंग करना शुरू किया था। Ishan Kishan ने 11 गेंदों में शानदार 26 रन बनाए। उन्होंने इस इनिंग में तीन चौके और दो शानदार छक्के लगाए। 26 रन बनाने के बाद Ishan Kishan आउट हुए। बहुत दिनों के बाद टीम में वापसी कर रहे Suryakumar Yadav को इस मैच में कुछ खास प्रभाव डालने में कामयाबी नहीं मिली। Suryakumar Yadav बिना खाता खोले ही जीरो रन पर आउट हो गए। Ishan Kishan के आउट होते ही बैटिंग करने उतरे Suryakumar Yadav दूसरे ही गेंद पे चलते बने और भारत को लगातार दो विकेट का झटका लगा। तीस रन के स्कोर पे भारत ने अपने दो विकेट खो दिए थे। उसके बाद बैटिंग करने उतरे कप्तान Hardik Pandya और Deepak Hooda ने कोई विकेट जल्दी नहीं गिरने दिया और दोनों ने शानदार बैटिंग की। आक्रामक बल्लेबाजी करते हुए Hardik Pandya ने 12 गेंदों में तीन छक्कों और एक चौके के सहायता से 24 रन बनाए। Deepak Hooda आज बैटिंग करने ओपन आए थे और उन्होंने शानदार बल्लेबाजी की। Deepak Hooda ने 29 गेंदों में नाबाद सैंतालीस रन बनाए। उनमें उनके शानदार छह चौके और दो छक्के शामिल थे। Deepak Hooda के बैटिंग के शानदार परफॉर्मेंस के बदौलत भारत ने ये स्कोर नौवे ओवर में हासिल किया। 111 रन बनाते हुए भारत ने अपनी इनिंग में तीन विकेट खो दिए थे। Dinesh Karthik पाँच रन बनाकर नाबाद रहे। आयरलैंड की तरफ से Craig Young ने शानदार गेंदबाजी की। उन्होंने 18 रन दे के दो विकेट चटकाए। वहीं लिटल ने उनचालीस रन दे के एक विकेट हासिल किया। इस मैच के लिए यूजी चहल को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं।